Idli आपने बेशक कई बार बनाया होगा, लेकिन इसे बनाने वक्त आपको कई बार छोटे-छोटे प्रॉब्लम भी आते होंगे, जैसे कि इडली अच्छे से फूलता नहीं है, या फिर वो सॉफ्ट और स्पंजी नहीं बन पाता है, या फिर सॉफ्ट और स्पंजी करने के लिए आपको इसमें इनो या फिर बेकिंग सोडा डालना पड़ जाता है, या फिर कभी-कभी क्या होता है कि इसका जो कलर है वो फेड हो जाता है, इस तरीके से ये सफ़ेद नहीं बन पाता है, या फिर कभी-कभी ये भी प्रॉब्लम होता है कि बैटर जो है वो अच्छे से फर्मेंट नहीं होता है, या फिर कभी-कभी बैटर ओवर फर्मेंट होकर उसमें एक अलग सा खटास और स्मेल आ जाता है, जिससे कि इडली का टेस्ट पूरी तरह से ख़राब हो जाता है। तो आज इस वीडियो में मैं आप सभी के ये सारे प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाली हूँ। साथ ही साथ इस इडली की रेसिपी को आज हम पूरे टिप्स और ट्रिक के साथ बनाएंगे और ना ही इसमें कोई हम बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर या फिर इनो का यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर लें, ताकि मेरे जितने भी न्यू रेसिपीज़ हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए बिना टाइम को वेस्ट किए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो एक परफेक्ट इडली बनाने के लिए सबसे पहले हमें चावल और दाल के रेशियो का खास ख्याल रखना है। तो यहाँ पे आप अपने घर में अवेलेबल किसी भी कटोरी, ग्लास या फिर कप को इन सारी चीज़ों को नापने के लिए ले लें और उसी कटोरी से नाप कर हम तीन कटोरी चावल लेंगे और सेम कटोरी से ही नाप कर हम एक कटोरी उड़द का दाल लेंगे। आप ऐसे समझ लीजिए कि चावल और उड़द दाल का जो रेशियो है वो हम थ्री इस टू वन की रखेंगे, मतलब कि तीन हिस्सा हम चावल लेंगे और एक हिस्सा हम उड़द का दाल लेंगे। और इडली के लिए स्पेशली एक अलग तरीके का चावल भी आता है जिसे कि हम इडली राइस के नाम से जानते हैं और ये आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। ये थोड़ी से साइज़ में छोटे होते हैं और थोड़े से ये मोटे-मोटे होते हैं, लेकिन अगर आपको ये ना मिले तो आप अपने घर में जो भी रेगुलर खाने में चावल यूज़ करते हैं वो आप ले सकते हैं। इन सभी के साथ ही इसमें हम एक छोटा चम्मच के करीब ये मेथी दाना भी डालेंगे, जिससे कि बैटर अच्छे से फर्मेंट होगा और इडली एकदम फूले-फूले बनेंगे। ध्यान रखिएगा कि मेथी दाना आपको बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है। उसी कटोरी से नाप कर हम एक चौथाई कटोरी इसमें पोहा डालेंगे, जिसे कि हम चूरा भी बोलते हैं। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसकी जगह पे साबूदाना का भी यूज़ कर सकते हैं, जिसे कि हम व्रत वगैरह में खिचड़ी या फिर खीर बनाने के लिए यूज़ करते हैं। साबूदाना डालने से इडली एकदम सफ़ेद बनते हैं। फ़िलहाल मेरे पास साबूदाना नहीं है, इसीलिए मैंने यहाँ पे ये चूरा यूज़ किया है। तो अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से धोकर भिगोने के लिए रखेंगे ताकि ये सारी चीज़ें एकदम अच्छे से फूल जाएं। तो यहाँ पे मैंने एक बड़े बाउल में चावल ले लिया है और इसमें हम ज़रूरत के अकॉर्डिंग पानी डालकर इसे कम से कम तीन से चार बार धो लेंगे ताकि चावल अच्छे से साफ़ हो जाए। और चावल और दाल को हम अलग-अलग भिगोएंगे। अगर आप एक साथ भिगो देते हैं तो फिर उसे पिसने वक्त प्रॉब्लम होता है, तो इस बात का आप ज़रूर से ख्याल रखें। तो मैंने यहाँ पे इसे तीन से चार पानी से अच्छे से धो लिया है। अब इसमें हम ज़रूरत के अकॉर्डिंग पानी डालकर इसे कम से कम तीन से चार घंटे के लिए साइड में रखेंगे ताकि चावल अच्छे से फूल जाए। और सेम तरीके से ही बाकी की सारी चीज़ों को हम धो लेंगे। और उड़द दाल में ही हम ये मेथी के दाने और चूरा भी डाल देंगे। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो आप इन सारी चीज़ों को अलग-अलग भी भिगो सकते हैं।
और इसमें भी हम ज़रूरत के अकॉर्डिंग पानी डालकर इसे भी कम से कम तीन से चार पानी से अच्छे से धो लेंगे ताकि ये सारी चीज़ें भी एकदम अच्छे से साफ़ हो जाए। तो इसे भी करीब मैंने तीन से चार पानी से अच्छे से धो लिया है। अब इसमें हम ज़रूरत के अकॉर्डिंग पानी डालकर इसे भी कम से कम तीन से चार घंटे के लिए साइड में रखेंगे ताकि ये सारी चीज़ें भी एकदम अच्छे से फूल जाए। मुझे यहाँ पे करीब चार घंटे हो चुके हैं और अब ये सारी चीज़ें एकदम अच्छे से फूल कर सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब इसे हम पीसना स्टार्ट करेंगे। तो ये दाल और चावल में जो एक्स्ट्रा पानी है ना, उसे हम निकाल देंगे और सबसे पहले इस उड़द दाल को पीस लेंगे। तो इसके लिए एक मिक्सी जार लेंगे और अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं, उड़द दाल ज़्यादा हो तो आप इसे दो से तीन बार करके पीसें ताकि इसे पीसने वक्त कोई प्रॉब्लम ना आए। और यहाँ पे हमें दाल को एकदम फाइन पीसना है। तो ज़रूरत के अकॉर्डिंग इसमें पानी डालकर इसे एकदम फाइन पीस कर रेडी कर लेंगे। ध्यान रखिएगा कि पानी उतना ही हम डालें जितना में कि ये एकदम अच्छे से पीस जाए, क्योंकि अगर ये गाढ़ा रहा तो इसकी कंसिस्टेंसी को हम आगे ठीक कर सकते हैं, लेकिन अगर बैटर पतला हो गया तो फिर इडली अच्छे नहीं बनेंगे। तो देखिए दाल को मैंने एकदम बारीक पीस कर रेडी कर लिया है, ये बिल्कुल भी दरदरा नहीं है। आपको भी दाल को एकदम इस तरीके से बारीक पीसना है। तो इस पिसे हुए दाल को हम एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे और जार में मैंने थोड़ा सा पानी डाल के उसे अच्छे से घोल कर इसमें डाल दिया है, क्योंकि अभी ये जो मिक्सचर है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल भी देंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब चावल को भी हम सेम तरीके से पीस कर रेडी कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके इसे पीसेंगे ताकि पीसने वक्त कोई प्रॉब्लम ना आए। आप एक बार में अगर ज़्यादा चावल पीसते हैं तो इसे पीसने वक्त प्रॉब्लम होता है, तो आप इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करके पीसें और ज़रूरत के अकॉर्डिंग पानी डालकर इसे हम हल्का सा दरदरा पीसेंगे। जैसा कि हमने दाल को एकदम बारीक पीसा था वैसा इसे हमें नहीं पीसना है। आप इस तरीके से उंगली पे टच करके देखेंगे तो आपको इसमें हल्का सा एक दरदरापन महसूस होगा। तो चावल को हमें बिल्कुल इस तरीके से ही पीसना है। तो इस पिसे हुए चावल को भी हम सेम बर्तन में निकाल लेंगे और बाकी के जितने भी चावल बचे हुए हैं सेम तरीके से ही उसे भी हम पीस कर रेडी कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे पूरे चावल को पीस कर रेडी कर लिया है। अब इस बैटर को हम एक बार अच्छे से मिला लेंगे ताकि दाल और चावल आपस में एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। और इस स्टेज पे अगर आपको ऐसा लगे कि ये बैटर काफ़ी ज़्यादा थिक है तो आप इसमें एक से दो चम्मच पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी बिल्कुल भी नहीं डालिएगा, नहीं तो फिर ये अच्छे से फर्मेंट नहीं होगा। फर्मेंट होने के बाद हमें बैटर लगेगा कि काफ़ी ज़्यादा थिक है तो उसमें हम पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को सेट कर सकते हैं। अब ये बैटर अच्छे से मिक्स भी हो चुका है और आप इसकी कंसिस्टेंसी को देख सकते हैं, ना ही ये बहुत ज़्यादा थिक है और ना ही ये बहुत ज़्यादा पतला है। तो अब इसे हम फर्मेंट होने के लिए रखेंगे। तो इस बैटर को फर्मेंट होने में कितना वक्त लगेगा ये पूरी तरह से टेम्परेचर और मौसम पे डिपेंड करता है। अगर आप इसे गर्मी के मौसम में बना रहे हैं तो ये आठ से नौ घंटे में भी फर्मेंट हो जाता है, लेकिन अगर ठंड का मौसम है तो इसे फर्मेंट होने में पंद्रह से बीस घंटे भी लग जाते हैं या फिर कभी-कभी उससे भी ज़्यादा लग जाता है। तो ये पूरी तरह से टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। और गर्मी के मौसम में अक्सर एक प्रॉब्लम देखने को मिलता है कि बैटर को जब हम रात भर फर्मेंट होने के लिए छोड़ते हैं तो सुबह तक वो ओवर फर्मेंट होकर उसमें एक अलग सा खटास और स्मेल आ जाता है। तो अगर आपको उस चीज़ से बचना है तो आप इस स्टेज पे आधा छोटा चम्मच के करीब नमक ऐड कर दें, नमक जो है वो फर्मेंटेशन प्रोसेस को थोड़ा सा स्लो कर देता है। तो अगर आप इसे गर्मी के मौसम में बना रहे हैं और बैटर को आप रात भर फर्मेंट होने के लिए छोड़ रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा नमक ज़रूर से ऐड करें। और अगर आप ठंड के मौसम में बना रहे हैं तो इसमें आपको नमक बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, आपको ऐसे ही इसे फर्मेंट होने के लिए रखना है। नहीं तो गर्मी के मौसम में आप इसे सुबह में पीस के दिन में ही फर्मेंट होने के लिए रखें, जिससे कि आठ से नौ घंटे बाद आप आराम से चेक कर सकते हैं कि ये फर्मेंट हुआ है कि नहीं। और जब ये फर्मेंट हो जाए तो आप उसे फ्रिज में रख दें, नहीं तो अगर आपको उस वक्त बनाना हो तो उस वक्त बना लें, लेकिन फर्मेंट होने के बाद आप उसे ज़्यादा देर तक बाहर बिल्कुल भी ना छोड़ें, नहीं तो क्या होगा कि फिर से वो ओवर फर्मेंट हो जाएगा। और यहाँ पे आप एक बात का और ख्याल रखें कि जिस बर्तन में भी आपने ये बैटर को फर्मेंट होने के लिए रखा है ना, वो थोड़ा सा बड़े साइज़ का यूज़ करें, क्योंकि ये बैटर फर्मेंट होके थोड़ा सा और फूलेगा, इसका जो क्वांटिटी है वो भी बढ़ जाएगा। अगर बर्तन पूरी तरह से बैटर से फुल होगा तो बैटर जो है वो फूल कर बाहर निकलने लगेगा। तो इस बात का आप ज़रूर से ख्याल रखें। तो फ़िलहाल अभी मैं जहाँ पे हूँ यहाँ का टेम्परेचर एक से दो डिग्री है। तो अगर आप किसी ठंडी जगह पर रहते हैं तो आप इस बैटर को किसी गर्म जगह पर रखें। आप जिस रूम में हीटर हो उस रूम में इस बैटर को रख सकते हैं, या फिर आप चाहे तो इसे माइक्रोवेव या फिर अवन में रख सकते हैं, जहाँ पे कि डायरेक्ट ठंडी हवा ना जाए। क्योंकि ठंड के मौसम में अगर इस पर डायरेक्ट ठंडी हवा पड़ेगी तो इसे फर्मेंट होने में बहुत टाइम लग जाएगा। हो सके तो इसे चौबीस घंटे भी लग सकते हैं, क्योंकि इसे फर्मेंट होने में पूरी तरह से टेम्परेचर पे डिपेंड करता है कि ये कितनी देर में फर्मेंट होगा। तो अब इस बैटर को मैं भी हीटर वाले रूम में फर्मेंट होने के लिए रख देती हूँ। मुझे यहाँ पे करीब अठारह से उन्नीस घंटे हो चुके हैं और यहाँ पे आप इसके टेक्सचर को ही देखकर समझ सकते हैं कि बैटर बहुत ही अच्छे से फर्मेंट हुआ है। और आप देख सकते हैं कि बैटर पहले से फूल कर ज़्यादा भी हो चुका है। और देखिए इसमें कितने अच्छे से एयर पॉकेट बने हैं। और आप इस एक बैटर से ही इडली, डोसा, उत्तपम, अप्पे, बहुत तरीके का साउथ इंडियन ब्रेकफास्ट है जो कि आप बना सकते हैं। और इस बैटर को हम एकदम ज़्यादा बिल्कुल भी मिक्स नहीं करेंगे। एक बार में हमें जितना भी इडली बनाना हो उसके अकॉर्डिंग बैटर को हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। और आप इस बैटर को कम से कम फ्रिज में पाँच से छः दिनों के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम नमक डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच के करीब नमक डाला है और बस इसे हम हल्के हाथों से एक बार अच्छे से मिला लेंगे। एकदम फैट फैट के आप इसे बिल्कुल भी ना मिलाएं, नहीं तो क्या होगा कि जितने भी इसमें एयर पॉकेट बने हैं ना वो पूरी तरह से निकल जाएगा। और जब बैटर इस तरीके से अच्छे से फर्मेंट हो जाए तो इसमें हमें इनो, सोडा या फिर बेकिंग पाउडर ऐसा कुछ भी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और आप इसकी कंसिस्टेंसी को देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट है। ना ही ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ये पतला है। हमें इडली के लिए बिल्कुल इस तरीके की ही कंसिस्टेंसी चाहिए। कभी आपको ऐसा लगे कि बैटर थोड़ा सा गाढ़ा है तो आप इसमें छोटे चम्मच से एक दो चम्मच पानी ऐड कर लें। तो इडली को सांचे में डालने से पहले इडली वाले बर्तन में हम पानी को गर्म होने के लिए चढ़ाएंगे। तो यहाँ पे करीब मैंने दो ग्लास पानी डाला है। इसे ढक देंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे क्योंकि थोड़ा सा पानी है, बहुत ही जल्दी बॉईल हो जाएगा। तो जब तक ये पानी गर्म होगा तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। तो सबसे पहले ये इडली वाले प्लेट्स को हम तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि स्टीम होने के बाद इडली बहुत ही आसानी से निकल जाए।
तो मैंने यहाँ पे इडली के सारे प्लेट्स को ऐसे तेल से ग्रीस करके रेडी कर लिया है। अब इसमें हम ज़रूरत के अकॉर्डिंग थोड़ा थोड़ा बैटर डालेंगे। और अगर आपके पास ये इडली वाला बर्तन ना हो तो भी आप इस इडली को अपने घर में स्टील वाली कटोरी में भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। बस सेम तरीके से आप कटोरी को भी हल्का सा तेल से ग्रीस कर ले, उसके बाद थोड़ा थोड़ा बैटर उसमें डाल दें और जैसे इसे हम स्टीम करेंगे बिल्कुल उसे भी आप उसी तरीके से स्टीम कर लें। तो मैंने यहाँ पे ये सारे प्लेट्स को बैटर से भर लिया है और अब ये पूरी तरह से स्टीम करने के लिए रेडी है। इधर पानी भी देखिए अच्छे से गर्म हो चुका है और इसमें बॉईल भी आना स्टार्ट हो चुका है। तो इस इडली को इसमें हम स्टीम होने के लिए डालेंगे और फ्लेम को यहाँ पे हम बिल्कुल हाई रखेंगे और इसे ढक देंगे और ढक कर हाई फ्लेम पे इसे हम 10 से 12 मिनट के लिए पकाएंगे। 10 से 12 मिनट में ये इडली आराम से एकदम अच्छे से पककर रेडी हो जाते हैं। इडली को स्टीम करते हुए मुझे यहाँ पे टोटल 12 मिनट हो चुके हैं। तो ढक्कन हटा के इसे हम एक बार चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं इडली एकदम अच्छे से फूल चुका है। चेक करने के लिए आप एक नाइफ़ या फिर टूथपिक लें और ऐसे सेंटर में डालकर देखें। देखिए नाइफ़ एकदम क्लीन निकला है, मतलब कि इडली एकदम अच्छे से पक चुका है। अगर इसमें गीला बैटर थोड़ा सा भी लगे तो आप समझ जाए कि इडली अभी थोड़ा सा कच्चा है, तो उससे आप फिर से ढक दें और 2 से 3 मिनट और पका लें। वैसे इडली को अच्छे से पकाने में 10 से 12 मिनट ही लगते हैं, उससे ज़्यादा आपको टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा। और इस इडली को पहले हम 1 से 2 मिनट के लिए हल्का सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही इसे डिमोल्ड करेंगे। अगर आप इसे तुरंत निकालेंगे तो क्या होता है कि इडली टूटने लगता है। गर्म होने की वजह से ये अभी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, तो पहले ये हल्का सा ठंडा हो जाए उसके बाद डिमोल्ड करेंगे। तो अब ये इडली पूरी तरह से रेडी हो चुका है। आप इसे किसी भी नाइफ़ या फिर स्पून के पीछे वाले हिस्से से बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। बस हल्का हल्का आप इसके किनारों को स्क्रैप करेंगे ना, तुरंत ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और आप इसके जाली को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये इडली बिल्कुल परफेक्ट बना है। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी बने हैं। आगे मैं आप सभी को इसे तोड़ के भी दिखाऊंगी। और देखिए ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट भी बना है। और बस इसी तरीके से सारे इडली को निकाल कर हम अलग रख लेंगे। और अब ये पूरी तरह से गर्मा-गर्म सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स देखिए बने हैं ना एकदम परफेक्ट इडली। अगर आप भी ये सारी छोटी-छोटी बातों का ख्याल रख लेते हैं तो आप भी बिल्कुल इस तरीके का सॉफ्ट और स्पंजी इडली अपने घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। और आप इसके जाली को देखिए कितना परफेक्ट जाली बना है इसमें, मतलब कि हमारा जो इडली है वो एकदम परफेक्ट बना है। तो फ्रेंड्स लीजिए एकदम सॉफ्ट और स्पंजी इडली पूरी तरह से सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। आप इसे गर्मा-गर्म सांभर और अलग-अलग तरीके के चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये सांभर और तीन अलग-अलग तरह की चटनी की रेसिपी मैंने आप सभी के साथ पहले शेयर की हुई है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इसके लिंक मिल जाएगी, आप वहां पर चेक कर सकते हैं। या फिर वीडियो के एंड में भी आपको ये जो लिंक दिख रहा है ना, इस पे भी आप क्लिक करके देख सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपको ये मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर लें, ताकि मेरे जितने भी न्यू रेसिपीज़ आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।